Yes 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 madam, ये इस नागिन बनके किसको डसने का इरादा है? ये अपनी अदाओं से अपने नॉट इंटरेस्टेड छपरी गुलफाम को। हाँ, ये इसकी यस से इतना ज़्यादा पक चुकी हूँ ना मैं, I am sure कि आप सब भी पक चुके होंगे। क्यों ये यस यस, मैं तेरी दुश्मन, दुश्मन तू मेरा, मैं नागिन तू सपेरा, यही कहना चाहती हूँ ना मैडम। और इसका गुलफाम सपेरा बन के बीन बजाता है। बस ये ही दोनों किचन से यहाँ, यहाँ से किचन, किचन से dining table, yes yes yes. यकीन माने आज तो मैं जल्दी में व्लॉग बना रही हूँ ताकि इसकी शुरुआत हो सके और मैं फिर धीरे धीरे व्लॉग्स बनाती रहूँ। बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि जो हम देख पाते हैं वो शायद हम दूसरा नहीं देख पाता, या अगर हमारी नज़र से वो चीज़ गुजर जाए हम उसको नज़रअंदाज कर दें। एक का अपना एक नज़रिया होता है, पर्सपेक्टिव होता है, तो जो कि हम एक दूसरे के साथ शेयर करने के लिए तो यहाँ पंचायत में बैठे हैं, है ना। तो यकीन माने अभी तो मैं एक छोटी मोटी बातों को कवर कर रही हूँ, लेकिन हमारे बीच करने के लिए अभी बहुत सी बातें हैं। फैज़ा बेगम की सेकंड प्रेगनेंसी के बारे में भी और उसकी फर्स्ट प्रेगनेंसी के बारे में भी। लेकिन फिलहाल जो मैं इतने टाइम से व्लॉग नहीं बना पा रही हूँ तो इसकी वजह से हम इस बात को यहाँ से शुरू करते हैं। इतनी चालाक लोमड़ी है ये फैज़ा बेगम कि रमज़ान की शॉपिंग करने भी वो अकेली ही निकली। क्या हुआ मैडम, आपके मियाँ आपके साथ नहीं जा रहे तो आपकी ननद नहीं है? भरा पूरा परिवार है, सुखी संसार है आपका, जिसके बलबूते पर आप अपने नोट छाप रही हैं। तो ना तो अपनी ननद को लेकर गई, ना अपनी सासू माँ को, ना अपनी मासी सास को, जो भी रिश्तेदार हैं आसपास, नीसेस हैं, नेफ्यू हैं, मदर्स हैं, मदर इन लॉज हैं, नानी हैं, इतने सारे लोग हैं, लेकिन उसके बावजूद ये मैडम अकेली ही गई रमज़ान की शॉपिंग करने। और उसके बावजूद भी किसी को इस बात का ख्याल नहीं आया कि ये मैडम कितनी ज़्यादा पक चुकी है अपने परिवार से। और ये जो लबादा ओढ़ रखा है ना उन्होंने अपनी एक अच्छी बहू होने का, वो सिर्फ एक नाटक ही है। ये तो सिर्फ एक उल्लू बनाने का तरीका है अपने मुस्लिम फॉलोअर्स को, ताकि उसे दिखा सके कि देखो किसी और को नहीं पड़ी है रमज़ान की शॉपिंग करने की, सिर्फ मुझे ही पड़ी है, मैं ही निकली हूँ शॉपिंग करने रमज़ान की, वो भी उन खास खास चीज़ों की जो कि एक मुस्लिम को ही पता होगा। देखिए जा नमाज लाई हूँ मैं नमाज पढ़ने के लिए। मैडम उस जा नमाज को नमाज पढ़ने के लिए किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, कभी ये भी दिखा दीजिए अपने फॉलोअर्स को। सिर्फ जनाब को इम्प्रेस करने के सारे तरीके हैं मैडम। इस औरत की जिंदगी का सिर्फ और सिर्फ एक मकसद, चाहे वो बच्चे पैदा करना ही क्यों ना हो, वो भी उसका मकसद सिर्फ अपने जनाब को अपने आप से बांधे रखने के लिए है। फैज़ा बेगम में ममता नाम की कोई चीज़ मुझे आज तक नज़र नहीं आई। एक नेचुरल ममता, जो प्यार होता है, जो लगाव होता है, वो नज़र नहीं आया। सिर्फ वही कैमरे के लिए हरकतें करना।
मैडम पकड़ में आ जाती है, कैमरा से कुछ नहीं छुपता। तो इसका जो भी है ना ज़िंदगी का ए टू जेड, वो सिर्फ और सिर्फ अपने मियाँ को इम्प्रेस करने के लिए है। वो शॉपिंग करने भी जाती है तो वही चीज़ें खरीदेगी जो उसके मियाँ को इम्प्रेस कर सके, इस बात का यकीन दिला सके कि वो प्रॉपर मुसलमान हो चुकी है। जैसे कि मैंने शुरू से ही कहा था कि फैज़ा बेगम के दो बेटे हैं, एक उसका बड़ा बेटा जुल्फ़ों वाला गुलफाम और उसका छोटा बेटा, जिस पर ज़्यादा ध्यान तो नहीं देती हैं सिवाय खिलाने के, क्योंकि आज तक मैडम ने उसके कान के पीछे काला टीका नहीं लगाया और ना ही आयतुल कुर्सी पढ़ के फूकने का ड्रामा किया है, क्योंकि उसको तो ये सब करना अपने बड़े बेटे के लिए आता है ना, क्यों। और मैडम ये बात दोबारा से दोहरा ही देते हैं, शायद आपने अनसुनी कर दी हो कि जो जान नमाज लाई थी ना रमज़ान की शॉपिंग करके अपने जनाब को दिखाने, उस पर बैठकर एक बार नमाज पढ़ के भी बता दीजिए ताकि पता चल जाए कि आप कितने पानी में हैं। हाँ, या फिर बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशा अल्लाह, इसको कह के ही काम चल जाता है। हाँ, गुजारा हो जाता है ना, उल्लू बन जाते हैं लोग, क्यों। इंशाअल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम हिंदुस्तान में ये ज़्यादातर लोग एक दूसरे की ज़ुबान से, एक दूसरे के फेथ से वाकिफ़ हैं, तो ये सब ज़ुबान इस्तेमाल करके आप जिसको भी बेवकूफ़ बना रही हो, हमको तो नहीं बना रही। तुम्हारे इस तरह की ज़ुबान बोलने से ये प्रूव नहीं हो जाता कि आपने दिल से अपना पहले के दो धर्म, पहले हिंदुइज़्म फिर क्रिश्चियनिटी और अब इस्लाम को उस तरीके से ही निभा रही है जिस तरीके से आप अपने टीवी में किरदार निभाती हैं। पति पत्नी के रिश्ते में जो कि जेन्युइन होते हैं, एक सरल सीधापन होता है, एक बेतकल्लुफ़ी होती है, एक इज्जत होती है, एक दूसरे के लिए सम्मान होता है, एक बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फील होता है। लेकिन जब भी आप इनके ब्लॉग्स देखेंगे तो ना जनाब ना जनाब के परिवार वाले मैडम के सामने कंफर्टेबल लगते हैं, और मैडम तो अपने आप को ऐसा महसूस करवाती है व्लॉग्स में जैसे कि वो बहुत ही बेचारी गई गुजरी है और सब कुछ करती है, इतनी ज़्यादा होने के बावजूद भी, इतनी पढ़ी लिखी होने के बावजूद भी वो एक सरल सी महिलाएं हैं। जी नहीं, ये सब उनकी भूख है पॉपुलैरिटी के लिए, नोट छापने के लिए। मैडम आप सिर्फ मौका देख के चौका लगाना जानती हैं, जैसे ही कैमरा आपकी तरफ घुमा मुंह में एक निवाला डालते हैं, बिस्मिल्लाह। अरे मैडम शुक्र करें कि आपको फॉलो करने वाले थोड़े से मंदबुद्धि हैं, वरना आपकी दुकान कब की बंद हो जाती। अपने फॉलोअर्स को रिलेटेबिलिटी दिखाने के लिए कि देखिए तो मैं कितनी सरल हूँ, लेकिन जितना ज़्यादा अनकंफर्टेबल ये रहती हैं अपने परिवार के चारों तरफ, वो देखते ही बनता है। लेकिन इनके ब्लॉग्स देख के साफ पता लगता है कि मैडम ही चिपकती जा रही है, मैडम ही इनसिक्योर होती जा रही है। और कुछ लोगों के कहने के बाद जनाब भी आजकल मैडम की गले में बाहें डालने लग गए हैं, वरना पता चलता है साहब की हर चीज़ कैमरे के लिए की जाती है, हर चीज़ कैमरा ऑन ऑफ होते ही हो जाती है। और यही वजह है कि मैडम की खिसियानी हंसी, मैडम का बात बात पे आंसू बहाना और बहुत कुछ। अक्सर हम ब्लॉग में देखते हैं मैडम के कि मैडम इतनी ज़्यादा डेस्परेट है अपने जनाब के अटेंशन के लिए कि जैसे ही जनाब थोड़ी सी भी फॉर्मेलिटी के लिए तारीफ क्या कर दे मैडम की, मैडम तो हिंडोला बनकर झूमने और झूलने लगती हैं। लगता है मैडम को तारीफ हजम नहीं होती क्योंकि उसको भी पता है कि जनाब दिल से तारीफ नहीं कर रहे हैं। और वैसे भी जब कोई इंसान किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा तरसा होता है, बहुत ज़्यादा तड़पा होता है, तो उसको यकीन नहीं होता। जैसे कि मैडम को क्या कह रही थी कि जनाब आपने इतनी तारीफ कर दी, हजम नहीं होगी मुझे। मैडम आपको तो मैदा भी हजम नहीं होता था एक वक्त पे, अब तो लक्कड़ पत्थर सभी हजम हो जाता है क्योंकि हर इफ्तार में आप पॉकेट्स बना रही हैं, चिकन की फ्राइड चीज़ें बना रही हैं, गुलगुले रोज बन रहे हैं। तो ऐसी क्या चीज़ है जो आपको हजम नहीं होती? है एक चीज़, सच्चाई से सामना आपको हजम नहीं होता, तभी आप उससे दूर ही रहती है सच से, और उन चीज़ों से भी सामना करने से दूर रहती हैं जो आपकी ज़िंदगी की हकीकत है। क्या चिपचिपी खातून हो आप फैज़ा बेगम, कोई इंडिविजुअलिटी नहीं आपकी, कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं, कोई सेंस ऑफ सिक्योरिटी नहीं। कहाँ तक छुपोगी पत्तों की आड़ में? कभी तो मिलोगी कबाड़ी बाजार में, क्योंकि आप तो वहीं जाने के लायक हैं। थोड़ी सी पोजीशन बदलनी पड़ी क्योंकि सूरज महाराज ने अपनी रोशनी थोड़ी कम कर ली है। तो हम कह रहे थे कि जो फैज़ा बेगम का एक तरफा मोहब्बत का ये मेरा दीवानापन है या मोहब्बत का सुरूर, तू ना पहचाने तो है ये किसकी नजरों का कसूर फैज़ा बेगम। हम्म एक रिश्ते में बच्चों का होना, औलाद का होना इसलिए नहीं ज़रूरी कि वो रिश्ता बंधा रहे, क्योंकि अगर वो रिश्ता सिर्फ इसलिए बंधा हुआ है क्योंकि बीच में औलाद है, तो वो रिश्ता प्यार पे नहीं टिका हुआ, वो रिश्ता चाहत पर नहीं टिका हुआ, मजबूरी पे टिका हुआ है। किसी भी रिश्ते में संतान इसलिए आनी चाहिए क्योंकि दो इंसान एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, एक साथ एक संसार बसाना चाहते हैं। लेकिन ये बात मैं गारंटी से कह सकती हूँ कि मैडम के लिए माँ बनने की कोई ऐसी उत्कट इच्छा नहीं थी, या माँ बनने के लिए ऐसी एक जो लगन होती है, एक जो भूख होती है हर एक स्त्री में, क्योंकि माँ बनने का जो एक सौभाग्य होता है, माँ बनने का जो एक क्वालिटी होती है, वो हर एक इंसान में नहीं होती है। कई ऐसी माएँ भी हैं इस दुनिया में जिनके संतान नहीं है, लेकिन वो फिर भी माएँ हैं। और कई ऐसी मदर्स भी हैं जिनके बच्चे हो जाते हैं, औलाद होती है, लेकिन वो उसके बावजूद भी माँ नहीं बन पाती है अपने जहन से। तो जो फैज़ा बेगम है, मुझे नहीं लगता कि उन्होंने कभी भी इस वजह से संतान की चाहत की होगी, इस वजह से औलाद चाहिए होगी कि उनको माँ बनने की इच्छा है, बल्कि इसलिए उन्होंने इस रिश्ते में औलाद चाहिए होगी ताकि उनका मियाँ उन्हें छोड़कर कहीं भाग ना जाए। और अब दूसरी बार भी जल्दबाजी जो करेंगी ये या कर चुकी हैं माँ बनने की, उसकी वजह भी यही है कि मियाँ को जिस तरह बाँध सके बाँध लिया जाए, क्योंकि वो हाथ से निकलता हुआ नजर आ रहा है। मैडम की इनसिक्योरिटी बढ़ती जा रही है, उनके व्यवहार से भी दिख रहा है और जो उनके हालात से भी दिख रहा है। बहरहाल उसके बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, जो मैं जल्दी लाऊँगी। तो ये फैज़ा बेगम नाक सुड़कते हुए सर पर ऐसे चुन्नी लपेट के जिस भी कम्युनिटी में शामिल होने का ड्रामा कर रही हैं, इनका व्यवहार कभी नहीं बदलने वाला। हमको ही उनको देख देख के उबकाई आती कि किस तरह वो नाक सुड़कती हैं, कोई भी कुकिंग करते हुए सर खुजाती हैं, अपना चेहरा खुजाती हैं, अपना नाक खुजाती हैं। कोई भी साफ सुथरा पढ़ा लिखा इंसान ऐसी चीजों को देखकर क्या कहे, कुछ कहा नहीं जाए, बिन कहे भी रहा नहीं जाए। मैडम आपसे हाथ जोड़ के इल्तिजा है कि व्लॉग बनाती हैं आप, अपने आप को influencer समझती है, कम से कम कुछ हाइजीन का तो ख्याल रखा कीजिए। ये पॉडकास्ट के दौरान <laughs> बच्चे फिर से घूम फिर के आ गए बाहर से, ये फूल लेकर आए हैं, तो मैं ब्रेक लेके फिर से ब्लॉग बनाती हूँ। <laughs> क्योंकि बच्चों की ईस्टर की छुट्टियां चल रही है और इस वजह से मैंने भी छुट्टियां ले रखी है, तो बहुत मुश्किल होता है बच्चों को छोड़कर उनको बिजी ना रखते हुए थोड़ा सा वक्त निकालना पॉडकास्ट करने के लिए। तो चलिए कोई बात नहीं, आप तो मेरे अपने ही है ना, तो आपसे क्या फॉर्मेलिटी। तो कंटिन्यू करते हैं। हाँ, तो हम कह रहे थे कि फैज़ा बेगम को ज़रा भी हाइजीन की परवाह नहीं है, कोई तमीज़ नहीं है। मैडम कम से कम अपना नाक साफ करके आया कीजिए जब भी व्लॉग बनाने आइए। कुकिंग करते हुए भी अपने लिए जो हाइजीन का थोड़ा सा ध्यान रखा कीजिए। नाक सुड़कना कोई अच्छी बात नहीं है। इतने अनोइंग तरीके से ब्रीथ करते हैं ये दोनों हस्बैंड वाइफ, जैसे इन दोनों में कंपटीशन लगा हुआ है कि सबसे ज्यादा कौन गंदा नजर आएगा। इस चीज का अवार्ड मिलना चाहिए मैडम आपको और आपके गुलफाम को कि सबसे ज्यादा अनहाइजीन कौन लग रहा है स्क्रीन पर और सबसे ज्यादा अनोय कौन कर रहा है हम लोगों को। और तो चलो छोड़िए, ये क्या इन्फ्लुएंस कर रही है अपने समाज को, ये कैसा दिखा रही है खुद को, अपने बच्चे को, नवजात शिशु को, अभी जो कुछ महीनों का ही है उसको कहीं भी खिलाने बैठ जाती है हाथ से। हाइजीन लेवल होता है, एक एक तरीका होता है बच्चे पालने का। बच्चे को कहीं भी आप हाथ से खिलाने लग जाते हैं, आप जब बाहर जाते हैं दस तरह की चीजों को छूते हैं, गाड़ी के दरवाजे को, लिफ्ट के डोर को, कहीं आना जाना हो, चेयर्स, हर तरह की बीमारियां, हर तरह के लोगों के हाथ लगे होते हैं। और मैडम हर जगह हाथों को मसल मसल के चीज के गोले बना बना के बच्चे के मुंह में डालती हैं। देखकर हमको उबकाई आने लग जाती है, पर मजाल है कि मैडम अपनी हरकतों से खुद कुछ सीख ले। ऐसी पढ़ाई लिखाई का क्या फायदा मैडम कि जहां आपको नाक साफ करना भी नहीं आता।
खुद तो आप नहीं सोचती, हम बताते हैं, उसके बावजूद भी आप इस बात पे ध्यान नहीं करती। छोटे से बच्चों को कहीं से भी बिना हाथ धोए, बिना हैंड वॉश किए, बिना किसी टिश्यू से हाथ साफ करे, उन्हीं गंदे हाथों से खाने को ऐसे मसल मसल के खिलाती हैं। अब तो मैडम के पास और उनके जनाब के पास, छपरी जनाब के पास सिर्फ एक ही टॉपिक है, उनका बेटा बेटा बेटा। हर वक्त हर चीज में सिर्फ और सिर्फ उनके बेटे की ही टॉपिक चलती रहती है, इसके अलावा उनके पास कोई कंटेंट नहीं रह गया है। हम मानते हैं कि एक बेबी है उनका और उसे वो एक्साइटेड है दिखाने के लिए, लेकिन अगर आप व्लॉग्स बना रहे हैं तो उसमें कुछ जेन्युइननेस भी दिखाइए, ऐसी बात शेयर कीजिए जिसे लोग इंटरेस्ट के साथ देख सके और हो सके तो कुछ सीख भी सके। ये पानी नहीं पी रहा है आजकल, ये ऐ ऐ करता रहता है, ये अभी क्रैंकी हो रहा है, ये मस्ती से सो रहा है, ये बहुत मस्ती कर रहा है। ओके मैडम, अब तो हमें रट चुका है कि आपके ब्लॉग में क्या आ सकता है। ना तो आपने आज तक राम मंदिर की शुभकामनाएं दी, ना हिंदुस्तान चंद्रयान पर पहुंच गया उसके बारे में आपने कोई मुबारकबाद दी। मजाल है मैडम ने भूल कर भी इन विषयों पर कभी मुंह खोला हो। हिंदुस्तान में ही रहती है ना मैडम आप। और मैडम ये बात का पूरा ध्यान रखती है कि चाहे वो हमारे हिंदुस्तान में रहती है, लेकिन वो कोई ऐसी बात मुंह से ना निकाल दें ताकि किसी खास कम्युनिटी जो कि उसके फॉलोअर्स हैं, जो कि उनके मंद बुद्धि फॉलोअर्स हैं, क्योंकि जो भी पढ़े लिखे या एनलाइटन लोग हैं वो कभी भी इस औरत को फॉलो नहीं करेंगे, सपोर्ट नहीं करेंगे, उसके लिए लड़ने के लिए खड़े नहीं होंगे। लेकिन ये औरत इस वजह से कभी भी हिंदुस्तान से जुड़े हुए किसी भी विषय पर, त्योहारों पर मुंह इसलिए नहीं खोलती है, उसको एड्रेस इसलिए नहीं करती है क्योंकि किसी खास कम्युनिटी के लोग इसे नाराज ना हो जाए और इसके नोट छापने की मशीन बंद ना हो जाए। तो ऐसे इंसान को आप कैसे कह सकते हैं कि ट्रू सोशल मीडिया influencer है? ये influencer ज़रूर है लेकिन नेगेटिव वे में। ये औरत किसकी सगी है जो अपने समाज की, जो अपने जन्म से जुड़ी हुई चीज़ों की, जो कि सारी उम्र जिन त्योहारों को इसने मनाया होगा, उसके बारे में सिर्फ अपने दोस्तों को मुबारकबाद देने में, शुभकामनाएं देने में भी गुरेज करती है। इससे इस औरत का दो मुहापन नजर आता है। हिंदुस्तान के चंद्रयान की सफलता पर मैं इंग्लैंड में बैठे बैठे भी हम इतना जुड़े हुए थे इस चीज से, इस अभियान से, हमें इतनी ज्यादा खुशी, आंखों में आंसू भर गए थे मेरे और मेरे बेटों के। हमने इतना ज्यादा दिल से जुड़कर इस प्रोग्राम को देखा था, खुशी मनाई थी। इनफैक्ट मैं अपने काम पर, अपने ऑफिस में मिठाई लेकर गई थी ताकि मैं अपनी ये खुशी, ये गर्व शेयर कर सकूं अपने साथ में काम करने वालों के। लेकिन इस औरत के मुंह से मजाल है एक बार भी निकला हो कि हमारे हिंदुस्तान ने आसमान छू लिया है या चंद्रयान का जो अभियान है वो सफल हुआ है ना। चलिए मान लिया राम मंदिर की शुभकामनाएं नहीं दी, कोई बात नहीं। हिंदुस्तान के चंद्रयान की सफलता पर इसने अपना मुंह नहीं खोला, वो इसके किरदार को देख के लगता है यह आम बात है। लेकिन जिस कम्युनिटी से जुड़ी हुई है उससे भी कहाँ वफादार है ये। आज तक इस औरत ने पैलेस्टाइन या इजराइल के बारे में कोई भी राय नहीं दी, जबकि इसके जो फॉलोअर्स हैं वो बार बार इसके ब्लॉग्स के नीचे या इसकी पोस्ट के नीचे लिखते रहे हैं कि आप कुछ क्यों नहीं कह रहे हैं पैलेस्टाइन और इजराइल के बारे में, क्यों नहीं, अपने कोई भी राय दीजिए। आप अगर सोसाइटी से जुड़े हुए हैं, एक समाज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मेरा तो ये मानना है कि अगर आप हिंदुस्तानी हैं तो आप हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, चाहे आप किसी भी कम्युनिटी के हो। इस तरह से ही हम अपने अपनी ज़मीन को, अपने समाज को, अपने हिंदुस्तान को एक सम्मान पूर्वक जगह दे सकते हैं कि अगर हम सिर्फ एक इंसान होने के नाते सोचें। लेकिन ये मैडम किसी की भी सगी नहीं है, ये जनाब नल्ला जनाब किसी का भी सगा नहीं है। कभी इसने आज तक अपने फॉलोअर्स की पोस्ट का जवाब नहीं दिया है। कभी पैलेस्टाइन या इजराइल के बारे में इनका क्या नजरिया है, ये क्या चाहते हैं, ये किसको सपोर्ट करते हैं, कभी इन्होंने भूल कर भी ज्यादा बात नहीं करी है। फैजा बेगम और छपरी गुलफाम ये गद्दार है, ना अपने देश के हैं ना अपने समाज के हैं। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि फिर भी इनके जो मंदबुद्धि फॉलोअर्स हैं वो इनका साफ चेहरा नहीं देख पा रहे हैं। लेकिन जहां तक मुझे लगता है बहुत कुछ आंखें खुल भी रही हैं। जो भी जितने भी लोग ये पॉडकास्ट कर रहे हैं, ब्लॉग्स बना रहे हैं, हम सबकी मेहनत खराब नहीं जा रही है। हमें सिर्फ ये प्रॉब्लम नहीं है कि आ, कोई एक खास ब्लॉगर्स क्या कर रहा है। अगर वो समाज को गलत तरीके से इन्फ्लुएंस नहीं कर रहा तो हमें किसी से कोई परेशानी नहीं है। लेकिन अगर आप हमारे समाज को दूषित कर रहे हैं, हमारे हिंदुस्तान के साथ गद्दारी कर रहे हैं, एक गलत मैसेज दे रहे हैं, तो हम वक्त निकाल कर जरूर आएंगे और बात करेंगे। तो इस औरत का, फैजा बेगम का और छपरी गुलफाम का तो ये हाल है। मस्त रहो मस्ती में, आग लगे बस्ती में। इनके नोट छपने चाहिए, इनकी दुकान बंद नहीं होनी चाहिए। बाकी क्या फर्क पड़ता है हमारे हिंदुस्तान का क्या होना है, कंट्री का क्या होना है, समाज का क्या होना है, समाज की युवा पीढ़ी का असर आपकी हरकतों की वजह से क्या हो रहा है, इससे आपको क्या फर्क पड़ता है। सिर्फ पैसा कमाना है, प्रिटेंड करके, अलतकैया करके, मूर्ख बना के और टसुए बहा के, खिसियानी हंसी हंस के, ये सब है इनके चार पांच पैतरे। पैसा है, क्लास नहीं, और वो सब देख पा रहे हैं। ये मैडम की फ्रस्ट्रेशन ही है अपने रिश्ते से लेकर जो उसने अपने आसपास एक फैब्रिकेटेड दुनिया बना ली है ना, उसकी वजह से ही आंसू बहाती है, टसुए बहाती है, खिसियानी हंसी हंसती है। She is not comfortable with herself and is evident. काफी हद तक यकीन है कि फैजा बेगम प्रेग्नेंट है सेकंड टाइम राउंड 90%, और उसकी क्या वजह है और उसकी प्रीवियस प्रेगनेंसी का क्या राज है, वो इतनी जल्दी प्रेग्नेंट क्यों हो गई है फिर से, अगर हो गई है, जिसका मुझे पूरा यकीन है, तो मैं बनाती हूँ ब्लॉग जल्दी ही, डेफिनेटली इस हफ्ते ही आप तक लेके आऊंगी दूसरा ब्लॉग जिसमें कि हम डिस्कस करेंगे और मैं बताऊंगी कि मैं क्या सोचती हूँ इस बारे में और मुझे क्या लगता है कि क्या चल रहा है, सच्चाई क्या है। और जहां तक मुझे लगता है अक्सर वो बात ठीक ही साबित होती है, क्योंकि जनाब हमने भी ये बाल धूप में सफेद नहीं करे हैं। <laughs> तो चलिए अब मैं लिखती हूँ आपसे इजाज़त कि जैसा भी व्लॉग बना है प्लीज़ इसे एक्सेप्ट कीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी जल्दी ही आके, तब तक रखिए अपना ख्याल और एक दूजे का भी। Jeeye aur jeene dein, लेकिन जहाँ भी आपको लगे कुछ गलत है तो ज़ुबान खोलें। बोल के लब आज़ाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है। लेती हूँ आपसे इजाज़त, मिलती हूँ जल्दी। नमस्कार।